प्रेम ओशो मुमुक्षा क्या है बाबा आप अक्सर अपने परवचनों में मुमुक्षा शब्द का प्रियोग करते हैं करता है आंत्रिक गहराईनों से समझाने का कष्ट करते हैं मा, योग, तरप्ति भरी तो बहरी में रेगिस्तान में चलते चलते हैं नंगे पामें पाम जलने लगते हैं फफोले हो जाते हैं शरीर पसीने से तर्बतर हो जाता है दोपहर का सूरज सर पर है गर्म लोएं सरीर के पार निकल जाते हैं कहीं सुकून नहीं मिलता है कहीं चैन देखता नहीं दूर दूर तक ऐसे में जो इच्छा उठती है आंत्रिक प्राणों की गहराजों से उसे मुमक्षा कहते हैं दब जब तुम पकारते हो अंत्रिक प्राणों से उस शीतलता को तब जो उठे प्राणों के भीतर से उसे मुमक्षा कहते हैं मुमक्षा शब्द बहुत आसान है मुमक्षत्व बहुत मुश्किल है रोवा रोवा जलने लगता है संसार के दुखों से बोगों के दुखों से समझा था बोगों में सुख मिलेगा दुख मिला और भोगते भोगते तुम तरस्त हो जाते हो फिर पकार उठती है कि इस आवस्ता से मैं निजात कैसे पा जाँ उस पकार को मुमुक्षा कहते हैं और द्यान रखना बीना जले पकार नहीं उठेगा संसार की आग में जल्वा चलो रहे हैं फिर उसके करीब जाने की चाहत आएगे दोर रह करना करवात करीब आजाओ दूर रह करना करो बात करवा जाओ याद रह जाएगे ये रात करवा जाओ दूर रह करना करो बात करवा जाओ जब ऐसी पकार कर जाके भीतर से उठीनी शुरू हो जाएगे तो बस इसे ही कहते हैं मुख्षा बिना जले जले बिना राग रेकस्तान में नंगे पाउं चले चले पाउं में फफोले नहीं पड़े दो पहर के सूरज ने तुम्हें जलाया नहीं तुझे पकार नहीं उठीनी तन बदन पसीने से विगा नहीं गर्म लोन शरीर को बेता नहीं तुझे पकार नहीं उठीनी जब ये पकार उठें के परीब आजाओं तो मुम्मुक्षा जगी एसी रूखी सुखी बातों से मुम्मुक्षा का कोई संबन नहीं महें जो बुद्धी पकार है फर्दै सुना रह जाए ये तो मुम्मुक्षा नहीं है मुम्मुक्षा मीरा से पूछो मुम्मुक्षा पूछनी राधा से पूछो जो जल गई है जो इस आग में बस्म हो गई है और प्रभु का एक अवलोकन चाहती है और पूरे प्रान पुकार लेते हैं कि एक बार उसकी जलक मिल जा है तो परम शांती पर जाए एक मुदत से तमना थी तुम्हें छूने की एक मुदत से तमना थी तुम्हें छूने की आज बस में नहीं जजवात करिवा जाओ दूर रहकर न करो बात करिवा जाओ एक मुदत से तमना थी तुम्हें छूने की और इंतहा हो जाती है आज बस में नहीं जजवात करीब आजाओ दूर रहकर न करो पात करीब आजाओ जब ऐसी अवस्ता हो जाए तो मुमुक्ष जगी है यह रूखी सुखी बुद्धी की पुकार से मुमुक्ष जन्म दिन फर्दय के उस कोने से आती है जहां कांटे चुभे होते हैं फर्दय का रुवा रुवा बिंद जाता है इन कांटों से कहीं फूल दिखाई नहीं पड़ता है चाहा तो तुमने सभी वक्त था कौन नहीं चाहता है परतीक विक्ती सुख की चाहत में ही दिन भर रात यतनशी लहता है लेकिन दो बातों का होना जरूरी है एक तो वो रेगिस्तान की दुबहर तुम्हें जलादे वस्म करते हैं और फिर वो याद उसके ठंडी फुहार की याद तुमारी आँखों को अशुरूं से भर दें तो समझो मो मुक्षा का जनम होड़ा उस घृदय की पर्म तक्त अवस्था में तुम्हें संत की शीतल बानी याद आती है उसके अमरत वचनों की पौती हुई बरसात याद आती है कि हाँ एक जगा है जहाँ वो ठंड़क वहाँ शीतलता वरस रही है सर्द जोकां से भड़कते हैं बदन में सोले हैं जान लेलेगी ये बरसात करीबा जाओ जान लेलेगी ये बरसात करीबा जाओं दूर रह करना करो बात करीबा जाओं संतों की वानी के बरस्ते हुए शीतल पैगाम तुम्हें जाद आते हैं संत कहते थे एक स्थान है जहां जाकर शीतलता की फुहार वरस्ती है संत की वानी तब याद आती है मेरे सुने हुए आज के वचन तुम्हें शायद आज काम न पड़े हैं किसी ओर दिन तुम्हारे काम आने हैं जब बदन में शोले जले लगें जब हरदय में आग ददकने लगें जब प्रान कम जाएं इस वीश्ण तरास्ती से संसार की ये तप्त अवस्था तुम्हें व्यथित करते हैं तो तुम्हें उस गड़ी में याद आएगी संतों की ये शब्दावली वह बरसात जो किसी पल संत वचनों से हमारे उपर खुई थे उस बरसात की याद करके इस रेगिस्तान के तप्त वातवरण में तुम्हें थोड़ा सा आनंदित भी होगे और उस बरसात की याद में तुम्हारे खुद्या की शोले ज्यादा ददकेंगे जानू लेलेगी ये बरसात करिवाजा जानू लेलेगी ये बरसात करिवाजाओ दूर रहकर न करो पात करीब आचाओ ये पर्म पकार रदय के अंत से उठे तो मुमुक्षा बुधि से तो तुम सदा ही पकारते हैं बुधि से तो तुम सदा ही चाहते हो और इस हदय की पकार को जब बुधि दोहराने लगती है तो गलत फेहमी हो जाती है फिर तुम उसी पकार के कारण पदार्थों को एकठा करते हो गदियों को एकठा करते हो प्रेमी प्रेमेकाँ को एकठा करते हो आस पास के संसाधन एकठे करते हो सुख सविदा के लेकिन भूल जाते है सुकh सविधा में उसकी एक भूंद का भी स्वाद कहा है जो प्रेमी एक पल में प्रेम की एक भूंद का स्वाद चख लेता है और जीवन भर उसी स्वाद को फिर से चखने के लिए मरा मरा फिर से है तो मैं अक्सर कहता हूँ कि तुम्हारी खुशी पर्म खुशी और आनंद के भीतर इस नाट एक कॉंटिटिटिव डिफरेंस बट इस क्वाजिटिटिव डिफरेंस वेजंदा तू गौणात्मक फर्क है संख्यात्मक फर्क नहीं तुम समझते हो कि हम बाहर से पदार्थों के सुख जो इंद्रियों के द्वारा माने जाते हैं वह अधिक और अधिकतम मात्रा में ले लिया जाएं तो उसे ही आनंद कहता है यही व्रांती में सारा जगत जी रहा है संथ बताता है के एक तल और भी है जहां उसकी बरसात होती है जिसकी इंतजार में तुमने कितने जनम समब्द करती है तुम्हारा सुखों का असीम हो जाना आनंद नहीं गुनात्मक फर्क है सुख और आनंद में जिनोंने पर्म सुख पाया पर्म आराम पाया वह इस बरांती में मत रहना कि मैंने आनंद पा लिया जिसने आनंद पाया पहस अभी सुखों को भूल गया यह त्याग होता है किया नहीं जाता है और होता तब है जब आनंद की एक भूंद का रस चक लिया जाता है अगर तुमने आनंद की एक भूंद का रस नहीं चका तो फिर तुम संसार की पर्म खुशी को ही आनंद माने बैठे रहोगे लेकर तुम्हारी पर्म खुश आनंद नहीं आनंद कहीं और है बहर के पदार्थों में नहीं है बहर की किसी वस्तु में पदवी में मान सम्मान में नहीं है उससे बहुत दूर जहां खुशी भी समाप्त हो जाती है दुख भी समाप्त हो जाता है सुख और दुख तो एक ही सिक्टे के दो पहलो पर इनसे पार जो आता है उसे कहते हैं आनंद इसलिए कहते हैं कि संत के वच्छं जाते जाते भी अगर करण में पड़ जाएं तो तो मधन्यवागी हो आज नहीं फिर कभी काम आएंगा तो जे काम आते हैं उस रिगस्तान की भूमी के उपर चलते चलते जब तमारे पाउं में छाले पड़ जाते हैं जखम हो जाते हैं उपर से रिगस्तान का दुपहरी का तप्त सूरज तुम्हें बिगो देता है पसीने से तर्बदर नंगे पाउं फिर तुम्हें संत की ये शब्द याद आते हैं कोई एक मुकाम है जहां शीतल हवाईं बहती हैं फिर तुम्हारी समर्ती में वो शब्दावली याद आती है जो कभी सत संग में सुनी थी संत के बचनों के तौरां और बड़ी ताजू की बात है कि उस दोपहरी में संत के वचनतों में और जला देते हैं जान लेटेगी ये बरसात करवाजां संत के ये शीतल वचन उस बरी दपहरी में जखमी हालत में जब तुम्हें याद आते हैं तो कलेजा और तडप जाता है काश हमने संत के वचनों के उपर अमल किया होता है तो आज ये दसान होती एक स्थान ऐसा है तुम्हारे ही भीतर है जहां ये शीतलता की फुहार बरसती है जब लू चल रही हो आसमान अपनी उच्चाईयों में उस सूरज को दमका रहा और ये गर्म लोएं तुम्हारे शरीर के भीतर से पार हो रहे हैं और बड़ी विकट स्थिती आ जाए उस वक्त जो पकार उठती है उस वक्त जो जाद आता है प्राण व्यकुल है किसी तरह एक मुद जल मिल जाए अन्य था प्राण निकल जाएंगे ऐसी वस्था में जो पकार उठती है जल की उसे मुमुक्षा कहते है तुमने मुमुक्षा का अर्थ गलत ले लिया है तुमने मुद्धी का विश्या बेना लिया है बस यही तुम्हारी मुड़ता है अध्यात्मिक्षा की प्रतिक अन्भव को जब तुम अपने मुद्धी के तरक से सुल जाने में व्यस्त हो जाते हो तो तुम महापाप करते हो हिद्धी की पुकार को ब्यक्ष्याईत नहीं किया जा सकता है तुम तो महज एक सुख और दुख की परभाशा तक नहीं कर सकते है तुम तो दर्द तक की परभाशा नहीं दे सकते है तो उस परमसुक को परमात्मा तक को परभाशित करना और वो भी शब्दों में लिपियों में और तुम्हारी ही बनाई हुई लिपियों में यह तर्क संकत नहीं है यह सकते नहीं है कोई भावना तुम व्यक्त नहीं कर सकते शब्दों में कह सकते हो मैं बहुत खुश हूँ हूँ मैं बहुत दुखी हूँ मुझे बहुत दर्द हो रहा है लेकिन जब डॉक्टर कहे कि अच्छा दर्द को निकाल के दिखाओ कि कुम सा दर्द हो रहा है और तुम भावना को दिखाने में असमर्त हो जाते है तुम इतने कमजोर हो कि हुर्दय की भावनाओं को दिखा नहीं सकते है व्यक्त भी कहां कर सकते है शाब्दिक रूप से व्यक्त करना अभी व्यक्ती कहां है यह तो एक समझाने का साधन मत्र है किसी भावना को हुर्दय की किसी भावना को बुद्धी कहां समझा पाती है यदि पी तुम समझते हो कि हां मुझे समझा आ गया तुम तो प्रमात्मा तक की बातों को समझ लेते हैं और नहीं समझ आता है तो प्रशन पूश लेते हैं बावा समझ नहीं आ रहे और फिर बोला जाता है तो तुम कहतों कि हां मैं समझ गया क्या खाक समझ गया बावा तो अच्छी तरह जानते हैं कि जो समझाया नहीं जा सकता जो बोला नहीं जा सकता उसको ये क्या खाक समझ गया बावा तो बोलकर प्रशताती हैं कि जो बोलना चाहता था बोलना नहीं गया, अभी व्यक्त किया ही नहीं गया, और तुम इतने निर्वर हो, कि तुम हिर्दय तक की भावनाओं को व्यक्त नहीं कर सकते, व्यक्त दिखला नहीं सकते, तुम उदास हो, उस उदासी को दिखलाओ, वहर निकाल के ये देखो उदासी ये रहो, ये दर्द रहा, ये सुकून रहा, कुछ भी तो तुम नहीं दिखला सकते, मतर शब्दों में व्यक्त कर सकते हो, और सदा ही तुमने वो किया है, परमातमा तक की विराट खुशी को आचार ये लोग, शब्दों में ढाल कर आपकी जेबों में ढाल देते हैं, जो समझाने में आता नहीं है, वो आपकी समझ में आ जाता है, इससे बड़ा चमतकार और क्या होगा? उस विराट को तुमने समझ लिया, इससे बड़ा चमतकार और क्या होगा? नहीं तुम्हें समझ नहीं आता है, और तुम्हें ही समझ नहीं आता ऐसा नहीं है, बोलने वाले से बोला नहीं जाता है, बहे बोलकर भी पश्टाता है, बोलना उसकी मजबूरी मात्र है, लेकिन बोले के पश्चात वो पश्टाता है, संसार की आग से जब तुम तरस्त हो जाओ। अभी तो संसार की आग तुम्हें लगती ही ना अभी तु संसार तुम्हें फूलों का बिछोना लगता है तो फिर इस फूलों के बिछोने को एकठा करो कोई नहीं कहता अद कच्छे पक्के मत उठी जाना है संसार के इन फूलों के बिच्छोने के उपर सो कर देखी ही लेना आराम करके देख लेना लेकिन अगर कहीं कोई ऐसी दशा आ जाए या कोई दूर से पुकार रहा हो और इधर तुम संसार के सत्ता से बेचैन हो गए हो तरसित हो गए हो तुमारा घ्रदे सूलों से चुब गया है सारा सरीर जिखमी हो गया है रोम रोम जिखमी हो गया है और दूर से कोई पुकारता है फिर तुम उस आवाज को पकरते हो इस से पहले तुम बाजार के शोर बुल में उलजह रहते हो बहपकार रहा है हर पर लेकिन बाजार के शोरगुल में उलजे उलजे तुम्हें उसकी महीन पकार सुनती नहीं संसार के शोले जब तक तुम्हें जलाएगे नहीं तुम्हारा हिर्दे कांट उसे विदिर्ण नहीं होगा छिद नहीं जाएगा और चीतकार नहीं निकलेगी पूरे प्रणों से तब तक तुम्हें वो महीन स्वर सुनाई नहीं पड़े दे पहली बार पहली दफे जब तुम संसार के वितर दुखों का अन्भव करते हो सत्य रूप में दुखों की कोई कामना शेश नहीं रह जाती उस वाकत पहली बार तुम्हें वो बिलकुल बारी का आवाज सुनाई पड़ती है दूर से तुम्हें कोई पकार रहा होता है और तुम इसी के लिए लालाई थे इसी पकार को सुनकर तुम बेचैन हो जाते हो क्योंकि यही तो मैंने चाहा था फिर ये भीतर से आवाज उड़ती है दूर रह करना करो बात करवा जाओ याद रह जाएगी ये रात करवा जाओ फिर तुम चाहते हो हाँ मैंने इसे ही तो चाहा था रास्ता भटक लग था और और दरवाजे खटखटा रहा था क्योंकि अभी आशा बाकी थी संसार प्रलोभन देता है कि देरिज रखो आज नहीं मिला कर मिल जाएगा और उपर से तुमारे मोटिविशनल स्पीकर तुमें समझाते हैं कि चिंता मत करो आज गना अंधेरा है रात गनेरी है तो रुक जाओ सुबहा आई कि अवश्या आई कि लेकिन नहीं आई कि तुम संसार के फूलों से भरे सुन्दर बिचोनों को ही इकठा करते रहो गए और इसे मुमुक्षा नहीं कहते इन भोगों से दुखित होकर इन भोगों से विशित होकर ही जनक पुष्टे हैं अश्टावकर से इन भोगों से विशित होकर इन भोगों से तरसित होकर ही कपल वस्तु का सिंगाशन चोड़ कर भाग जाते हैं गौतम बुथ ये थी मुमुक्षा मुमुक्षा का सही भाव अगर देखना हो तो बुद्ध में देख लेना हैं जनक में देख लेना हैं अनिसा तुम किसी भी वरती को मुमुक्षा समझने लग जाओ और ध्यान रखना जब एक बार मुमुक्षा का जनम होता है तो वो कभी तूटता नहीं मुक्त होने की काम ना जब एक बार जग गई वीतर से तो वह वापस नहीं कभी जाती बस ये पहचान है लेकिन तुम्हारी मुक्त होने की काम ना तो बहुत बार हुई छोड़ दें ये सारा जनजाल ये कूडा करकट छोड़ कर एकांत में निरजन वनों में जाकर बैठ चाहें ये माले की कंदराओं में जाकर आनंद से बैठ चाहें जहां कुल शोर नहों लेकिन कुछ ही देर बाद तुम्हारे ये विचार जैसे बादल आसमान पर आए और चले गए ऐसा ही साबित होता है नहीं ये मुमक्षा नहीं यह तो सिर्फ प्रस्थितियों का अवलुकन है प्रस्थितियां गोर अंधेरी आ गई तो आप उसे गवरा गए थोड़ी देर के लिए और जैसे ही प्रस्थितियां छट गए तो आप फिर संसार में उलच गए ये मुमक्षा नहीं मुमक्षा की एक डेफिनिशन याद रख लेना मुमक्षा जब उतरती है तो फिर जाती है और जो चली जाए वह है मुमक्षा नहीं मुक्त होने की कम नहीं जब तुम्हें साफ साफ दिख जाए कि मैं तो सिर से पाम तक हाँ बंधनों से बंधा हुआ और ये बंधन इतने मजबूत है ये तूट नहीं सकते हैं और ये मेरे ही बनाई हुए हैं जब ये दिखने रख जाता है साफ साफ अनभव होता है कि मैं बंधा हुआ हूँ तो फिर इन्हें तोड़ने की अभिलाशा जो भीतर से उठती है उसे कहते हैं मुम्मुक्षा मुक्ति की काम नहीं लेकिन जब तक तुम अपनी जिंजीरों को बंधनों को देखोगे नहीं परिपून रूप से आख वरके तब तक मुम्मुक्षा नहीं जटेगी और मुम्मुक्षा का एक ही लक्षा है वह जब एक बार आ जाएगी तो फिर संसार का कोई भी प्रलूभन तुम्हें वाबस नहीं बला पाएगा तुम घर पे रहो इमाले की कंद्राओं में रहो लेकिन तुम्हारा घर्दय अगर मुमुक्षा तुम को प्राप्त हो गया तो ध्यान रखना तुम्हारे लिए गर भी हमाला है और अगर तुम्हारे घर्दय के वीतर मुक्षा होने की कामना इस तरह नहीं जगी तो फिर तुम चाहे हमाले की कंद्राओं में चले जाना है फिर भी तुम बंदे हो गया हो इसलिए जिसके वितर मुमक्षित्व की कामना जग गई वो तो घर बठे भी मुक्षा हो जाड़ा और जिसके वितर मुमक्षित्व की कामना नहीं जगी सिर्फ संसार ने उसको तरपाया दुख दिया संसार उसे बंधन की तरह लगा वह फिर चाहिए हिमाले की गोद में भी क्यों न बैठ चाहे मुक्त नहीं ओड़ पाएगा बस यही फर्क है असली मौमुक्षा में और नक्डी मौमुक्षा में असली मौमुक्षा एक बार जनम लेती है फिर कभी चाती है इतना घोर वेरग्या, पूरे हृदय के अचेतन मन के भीतर तक चा जाता है, तुमारी आत्मा को पूरन रूप से तलीन कर लेता है, गेर लेता है, फिर तुम कहां जाओगे, और जहां भी जाओगे, उसको साथ लेके जाओगे, फिर कोई फर्क नहीं पड़ता, गर के एकांत कमरे में बैठ जाओ, या निर्जन वणों में बैठ जाओ, या शान्त बरफीली कंद्राओं में बैठ जाओ, मुक्त होने की कामना, पूर्ण हर्दय से मुक्त होने की कामना, तब उठेगी, जब संसार ने आपको कांटी ही कांटे दिये हों, और वो कांटे, आपकी हर्दय की गहराई तक चुब गए हैं, रुवा रुवा आपका बिंद गया हो इन कांटों से, उससे पहले नहीं उठेगी, उससे पहले तो एक कांटा चुबा आपने फुरसप लिया उससे निकाल दिया, बस भूल गए कांटा चुबा था, लेकिन जब सारा सरीर ही बंद जाए, पूर्ण हिदा ही बंद जाए, संसार के दुख को कांटों से, तो अश्टा वक्र कहते हैं, जनकों, भोगों से दुख बेला होता है, राजन, और दुख से वेराग्या उत्वपन होता है, राजन, और वेराग्य से मुमुक्षा का जनम होता है, ये राजन, और ये करम बार चलता है, सीधा सीधा तुम, मुमुक्षा की सोच भी नहीं सकते हैं, क्योंकि ये आंत्रिक ब्रानों से उठी हुई बावना है, बुद्धी के तलों से उठी हुई बावना तो ख्षणिक होती है, ख्षण बंगुर होती है, अब उठी दो गंटे बात चली कहीं, पती पत्री में जबड़ा हो गया था, उससे पहले बड़े उपाये किया था, बोलना बंद कर दिया, पती ने कहा, मैं तुमसे नहीं बोलूँगा, और पती ने सुबह जाना था, तीन बज़े की ट्रेंट, सुबह सुबह पकड़नी से, तो कागज के उपर लिख दिया कि सुबह मुझे तीन बज़े से पहले जगा दिना है, मैंने जाना है दफसर के काम से, अब बूर लंग तो थान पत्नी ने वो परची पड़े सुबह तीन बजे से पहले जगा देना तैयार भी होना है गाड़ी पकड़ना तो उसने लिख दिया तीन बजे से पहले उसने दो बजे लिख दिया के उठ जाओ दो बज गए और वही रख दिया अब बोलना तो है नहीं तो जब सुबह उठा साथ बज गए बड़ा जूंजल लाया तुमने मुझे जगाए तो पत्नी ने इशारा किया परची की तरफ परची के दूसरी और लगा तो दो बज गए है उठ जब बोलना तो है नहीं जगड़ा जबा हो गया जगड़ू राम का अपनी इस्तरे साथ तो कहा बस अब और ने इससे अच्छा तो मरना अच्छा अब जिन्दा नहीं रहूंगा बिल्कुल नहीं रहूंगा चाहे कुछ भी हो जाए ऐसे कर तू चार परूंठे बनाते और बीच में सब्जी रख देना थोड़ी सी अचार की फाक रख देना तो पत्नी ने बोला जब मरने ही चले हो तो चार परूंठे और सब्जी और अचार का क्या करना है तो पत्नी बोला मरना है लेकिन भूखे तो ला मरना है खापी के मरूंगा कौन जाने हिंदूस्तान की प्रेल गाडियां ऐसा ही है चार गंटे लेड हो जाए तो खापी के तो मरूंग भूखा तो न मरूंग बस ऐसी ही तुमारी मुमुक्षा है रूखी सूखी रस विहीन उसमें रस नहीं है और जिस मुमुक्षा में रस नहीं है रस विहीन मुमुक्षा सिर्फ खोपडी की खुजलाहट हुआ करती है तुमारी मुमुक्षा भी इस तरह खोपडी की खुजलाहट है और तुमारे आचार्य तुम्हें खोपडी से ही समझाते हैं कोई भी अर्थ जो हिर्दय की अंतस गहराईयों से आता है वो तुमारे मार्ग दर्शक तुम्हें खोपडी से समझाते हैं सुल जहते हैं यही तुम्हारी दुरभा क्या है ऐसे मार्ग दर्शनों का मिल जाना मार्ग दर्शकों का मिल जाना अपने आप में एक अभीशाप है और उस आवस्था में तुम उस परमात्मा से कहते हो के मुझे अपने आगोश में ले लो इसकदर हम से जिजकने की जरूरत क्या है इसकदर हम से जिजकने की जरूरत क्या है जिन्दगी वर्का है अब साथ करिवा जाओ दूर रह करना करो बात कर बाजा ये मुमुक्षा है तर बात